नमस्कर दोस्तों मैं उदेलाट फ्री एक बार स्वागत करता हूँ आप सभी का चहीते चानल इंडियन मुर्गी पालन परवड़ों देखने वाले हरकिसान भाई का और मुर्गी पालक भाई का आज की वड़ों में तहे दिल से बहुत बहुत स्वागत दोस्तों थम नेल देखा टाइटल पड़ा हां दोस्तों सामान्य मुर्गी पालक भाये का सबसे बड़ा सवाल की पिछले कुछ दिनों से हमारे फार्म पर मुर्गों की बीट हो रही है सबसे बड़ी समस्या यहा फिलाल का है सबसे बड़ा सवाल कि पिछले कुछ दिनों से हमारे फारम पर मुर्गों की बीट दिखाई दे रही है यहां पर सफेद फिर फारम पर मुर्गों की बीट सफेद दिखाई देना यहां किस बिमारी का है दोस्तों यहां पर मुख्य लक्षन इस बिमारी का नाम क् यह बीमारी होने के बाद किस दवा का इस्तमाल करना चाहिए कि जिस माध्यम से हम हमारी देशी मुर्गियों को यहाँ पर इस बीमारी से सव प्रतिशत बचापा सकेंगे तो क्या है दोस्तों इस बीमारी का नाम, क्या है इसके लक्षन और किस प्रकार से करना है इसका यहाँ पर उपचार इसकी सटीक जानकारी प्राप्त करने के लिए यह वीडियो शुरुआ चेले कर यहाँ पर अंततक देख लीजिए अगर वीडियो देखते हुए आपको पसंद आ जाए तो जरूर इस वीडियो को यहाँ पर एक लाइक कर दीजिए ज्यादा से ज्यादा किसान भाई और मुर्गी पालक भाईयों तक यह वीडियो पहुचाने के लिए यहाँ पर जरूर शेर कर दीजिए सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल कॉल कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आपको यहाँ पर समय समय पर मिलता रहेगा तो देखिए दोस्तों सामान्य मुर्गी पालक भाईयों का सबसे बड़ा सवाल कि पिछले कुछ दिनों से हमारे फारम पर मुर्गियों की बीट हो रही है यहाँ पर सफेद मुर्गियों की बीट सफेद होना किस बीमारी का है लक्षन यहाँ लक्षन देखने के बाद ऐसा कौन सा वह उपाए है कि जिसका इस्तमाल करके हमारी मुर्गी यहाँ पर हो पाएगी सव प्रतिशाद तन दुरुस्त तो देखिए दोस्तो इस बीमारी का नाम है CRD यानि chronic respiratory disease यहाँ बीमारी सास नलीका से सलगनित है दोस्तो यह बीमारी bacterial infection से होती है लेकिन बीमारी तो आच चुकी है तो तुरंत लक्षन जान लेते हैं तो लक्षन नमबर एक अगर आपकी मुर्गियों की बीट सफेद हो त तो यह CRD का लक्षन है नमबर दो अगर आपकी मुर्गी उपर देखके सास ले रही है तो यह CRD का लक्षन है नमबर तीन यदि आपकी मुर्गी सास लेते होई सुई सुई नहीं तो घर घरा इसा आवाज निकाल रही है तो यह CRD का लक्षन है लक्षन नमबर चार अगर म आखरी लक्षन दोस्तों रात के वक्त आड़ बजे के बाद फार्म के लाइट यह दी बंद कर दोगे और वहां पर दोस्तों आप मुर्गी के पास बैठोगे तो आवाज सुई सुई नहीं तो घर घर आती ही आती है दोस्तों तो समझ लीजे कि हमारी मुर्गियों को यहां पर CRD का प्रकोफ हो चुका है और साथी साथ में दोस्तो CRD की इस बीमारी में मुर्गी को हिचकी भी लग जाती है इसलिए दोस्तो ये इस बीमारी को पहिचानना जरूरी है यह बीमारी होने के बाद मुर्गी दो-तिन दिनों में तो मरती नहीं है आप एंड्रा फ्लॉक्जिन नाम का मेडिशन लाकर रखिए और उसको प्रती दिन दोस्तों यहाँ पर देना है ऐसा कंटिनियूस तीन दिन देना है उसका डोस क्रिस्प परकार से तयार करना है एक लिटर पानी में दो से तीन यमेल तक आपको इंड्रा फ्लॉक्जिन मिक्स करके देना है दोस्तों तीन दिन आगर आप दोगे तो आपके फार्म पर सियार डी दिखाए भी नहीं देगा इसमें जिन मुर्ग्यों के लिए उनको बी जास दीजिये जिनको नहीं वा उनकोflanzen करेंगे लेकिन अगर हमारे यहाँ पर नहीं मिलेंगे दूसरी दवा बता दीजे तो दूसरी दवा का नाम सुन लिजे दोस्तों नहीं तो लिख लिजे अगर इंट्राफ्लोक्जिन ना मिले तो टाइलो सीन लाइए ना मिले तो इंट्रोसीन लाइए ना मिले तो टाइलो टाइन लाइए इन चार से रोक लिया जाए अगर आपकी मुर्गियों की बीट सफेद हो रही है तो तुरन दोस्तों आप एंडरा प्लॉक्जिन का डो से चलवा दीजिए आपकी मुर्गियों की बीमारी सव प्रतिशत हो जाएगी दूर तो दोस्तों यह पूरा वीडियो आपके लिए मैंने प्रस् यता की जाएगी और आप अगर मेरे साथ जुड़ जाओगे तो दुनिया की कोई भी ताकत आपको इस स्वेवसाय के माध्यम से लाखों का मुनाफ़ा प्राप्त करने से वन्चित कर नहीं पाएगी तो दोस्तों अगर मेरे साथ जुड़ना है तो संपर करीजिए क्रिपय और इंडियन मुर्गी पालन के नाम से आमने वाटसप ग्रूप ओपन कर दिया डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक है वहाँ पर जाके जुड़ जाएगे तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में लिख कर भेज दीजे पसंद आया होगा तो ज़रू ये वाला हरूड़ आपको समय समय पर मिलता रहेगा तो दोस्तों आई साही एक नया वीडियो लेकर मैं आपका दोस्तों देलाड़ाब सभी के चहीते चानल इंडियन मुर्गी पालन पर आपको मिलता रहूँगा तब तक के लिए मेरे हरकिसान भै और मुर्गी पालक आज के लिए में तहें दिल से बहुत बहुत आभार